बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यामी की छोटी सी दुनिया में आप सबका स्वागत है। आएँ और यामी की छोटी सी दुनिया में शामिल हो जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह आज पंद्रह रोज़े हो गए हैं, तो आएँ और आज के इफ्तार में यामी के साथ यामी की छोटी सी दुनिया में शरीक हो जाएं। तो आज मैं KFC style fried chicken बना रही हूँ। इसके लिए मैंने 600 ग्राम बोनलेस चिकन ले लिया है। इस चिकन में मैं अदरक लहसुन का पेस्ट, चिल्ली पाउडर, ज़ीरा पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर, नमक, सोया सॉस, चिली फ्लेक्स और वाइट सिरका डालकर मिला दूंगी अच्छी तरीक़े से और फिर उसे मैं पाँच छः घंटे के लिए ढककर रख दूंगी। अब मैंने इसमें सब मसाले डाल दिए हैं। अब मैं इसे फ्रिज में रख दूंगी। अब मैंने मैदा ले लिया है। इस मैदे में मैं ज़ीरा डाल रही हूँ और ब्लैक पेपर डाल रही हूँ और थोड़ा सा नमक डालूँगी और इसे मैं अच्छी तरीक़े से मिला लूँगी। अब मैंने जो चिकन मसाले में मिलाकर चार पाँच घंटे के लिए रख दिया था उसे निकाल कर मैं इस मैदे में डालूँगी और डालकर हल्के हाथ से उसे मिला लूँगी। हल्के हाथ से मिलाऊँगी, उसे ज़्यादा नहीं मुझे मिक्स करना है। हल्के हाथ से मिलाकर फिर मैं से मैं इसे मैं एक छन्नी में निकाल लूँगी और छन्नी में निकाल कर इसमें से एक्स्ट्रा मैदा जितना है उसे सब मैं निकाल लूँगी। मैदा पूरी तरीक़ा से निकाल लेना है, मैदा इसमें रहने ना पाए। अब मैंने इस मैदे में जो जो चिकन डाला था मैंने कुछ छन्नी में निकाल लिया है और बाकी जो मैदे में चिकन था उसे मैंने निकाल कर अलग रख लिया है। अब अलग रखने के बाद मैं इस छन्नी में जो चिकन है उसे मैं ठंडे पानी में डिप करूँगी। ठंडे पानी में डिप करके अच्छी तरीक़ा से भिगा लूँगी और भिगाने के बाद फिर इसे इस ठंडे पानी से निकाल कर मैं वापस इस चिकन को फिर उसी मैदे में डाल दूँगी। और अब इस मैदे में डालने के बाद मुझे बहुत अच्छी तरीक़ा से इसे मिलाना है, बिल्कुल दबा दबा कर इसे अच्छी तरीक़ा से मिलाना है ताकि इसमें मैदे की कोटिंग बहुत अच्छी तरीक़ा से हो जाए। पहली बार हल्के हाथ से मिलाना था और फिर बिल्कुल चिल पानी में उसे डिप करना था। और डिप करने के बाद अब जब दोबारा इस मैदे में डालेंगे तो फिर बहुत अच्छी तरीक़ा से मिला लेंगे। जब बहुत अच्छी तरीक़ा से मिलाएंगे तो उसमें कोटिंग जब अच्छी हो जाएगी और फिर जब हम इसे फ्राई करेंगे तो ये बिल्कुल केएफसी स्टाइल का क्रिस्पी चिकन Fried chicken बनेगा। तो अब मैंने इसे बहुत अच्छी तरीके से मैदे में दबा दबा कर कोटिंग कर ली है और अब देखिए ये कोटिंग इसमें पूरी हो गई है। ये चिकन इस तरह का लग रहा है। इसे अब मैं ऐसे ही रख दूंगी और इफ्तार से पंद्रह बीस मिनट पहले फ्राई कर लूँगी। इसे पहले हाई फ्लेम में फ्राई करना होगा और फिर मीडियम फ्लेम में। तो फिर ये फ्राई करने के बाद कैसा लग रहा है मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये है क्रिस्पी Fried chicken. तो अब मैं कीमे का ब्रेड रोल बनाऊंगी। तो ये कीमा मैंने बना लिया है।
तो मैंने इस ब्रेड रोल के लिए सैंडविच ब्रेड जो होता है बड़े साइज़ का, वो ब्रेड ले लिया है और अब मैं इसके किनारे को काट कर निकाल दूँगी। इसमें किनारा रहने ना पाए, किनारा अगर इसमें रह जाएगा तो वो सही तरीक़ा से आप उसको फोल्ड नहीं कर पाएंगे, तो इसलिए मैं इसका किनारा निकाल रही हूँ। और किनारा निकालने के बाद इसका मैं इस ब्रेड के स्लाइस को पानी में डिप कर लूँगी और पानी में डिप करने के बाद मैं इसमें कीमा भर दूँगी और कीमा देकर इसको बहुत अच्छी तरीक़ा से हाथ से दबा दबा कर दबा कर फोल्ड करना है। बिल्कुल चारों तरफ से दबा कर दबा कर हल्के हाथ से फोल्ड करिएगा, कहीं से खुला न रहे नहीं रहे, वरना कीमा निकल जाएगा फ्राई करने में। इस कीमे को मैंने अदरक, लहसुन, मिर्च, ज़ीरा, नमक, हल्दी डालकर भून लिया था और भूनने के बाद इसमें हरा धनिया, हरी मिर्च और प्याज काट कर डाल दिया था। कीमा मैंने एक दिन पहले बनाया था, इसलिए आपको दिखा नहीं पाई। और ब्रेड के जो मैंने किनारे निकाले थे उसका मैंने ब्रेड क्रम बना लिया और उसी ब्रेड क्रम को मैं इस ब्रेड रोल में लगा दूंगी। अब ये देखिए मैं इसमें अच्छी तरीक़ा से ब्रेड क्रम को लगा रही हूँ और ब्रेड क्रम लगाने के बाद मैं इसे कुछ देर के लिए फ्रिज में रख दूँगी ताकि वो अच्छी तरीक़ा से उसमें सेट हो जाए। और फ्रिज में रखने के बाद जब मैं निकालूंगी तो फिर दोबारा इसमें ब्रेड क्रम को लगाऊंगी। तो ब्रेड क्रम बनाने के लिए इस ब्रेड के जो किनारे निकले थे उसे मैंने हल्का सा तवे में सेकने के बाद मिक्सी में चला लिया और मिक्सी में चलाने के बाद ये इस तरह का ब्रेड क्रम बन गया है। और इस तरह ब्रेड बिल्कुल बर्बाद भी नहीं हुआ। स्लाइस का तो ब्रेड रोल बन रहा है और इसके किनारे जो निकले तो उससे ब्रेड क्रम बन गया। तो ये देखिए मैं किस तरह लगा रही हूँ इसमें ब्रेड क्रम। ब्रेड क्रम को बहुत अच्छी तरीक़ा से लगाना है। ऐसे भी मैं ब्रेड क्रम घर ही में बनाती हूँ। अभी तो इसके किनारे निकले तो इससे बना लिया, वरना मैं ब्रेड से ब्रेड क्रम बना लेती हूँ। जब मुझे ज़्यादा ब्रेड क्रम की ज़रूरत होती है तो मैं ब्रेड को सेक कर मिक्सी में चला लेती हूँ। तो ये देखें मेरे ब्रेड रोल तैयार हो गए हैं। इसे अब मैं दोबारा हल्की कोटिंग कर लूँगी ब्रेड क्रम से और फ्राई अभी नहीं करूँगी, फ्राई इफ्तार से 10-15 मिनट पहले करूँगी। तो अब मैं शरबत बना रही हूँ। शरबत बनाकर मैं ब्रेड रोल फ्राई करूँगी तो आपको दिखाऊँगी। तो इस शरबत को बनाने के लिए मुझे सब्ज़ा सीड यानी कि बेसल सीड, चीनी, पाती नींबू, काला नमक, पुदीना, रूह अफ़ज़ा और पानी की ज़रूरत पड़ती है। तो मैंने पानी में चीनी डालकर पहले से भिगा दिया था। तो वो क्योंकि चीनी घुलने में टाइम लगता है ना, तो मैंने पहले से चीनी को पानी के साथ रख दिया था। तो देखिए ये चीनी घुल चुकी है। इसमें थोड़ी सी चीनी और मुझे डालनी है। मैंने दो चम्मच चीनी पहले भिगा दी थी। अब इसमें मैं रूह अफ़ज़ा डाल रही हूँ और रूह अफ़ज़ा डालने के बाद इसमें ये मैं बेसल सीड डाल रही हूँ। बेसल सीड एक चम्मच लिया था मैंने भर के। एक लीटर पानी इसमें आएगा इस मग में मेरे। तो एक लीटर पानी में मैंने एक चम्मच भर कर बेसल सीड ले लिया था और ये पाँच छः पुदीने के पत्ते और एक बड़े साइज़ का पाती नींबू।
तो ये पाती नींबू को मैं इसमें निचोड़ दूँगी, पूरा रस निकाल कर एक बड़े पाती नींबू का डाल दूँगी और पुदीने के पाँच छः पत्ते इसमें डालूँगी। ये शरबत बहुत मज़े का बनता है और बहुत फ़ायदेमंद भी है। पुदीना भी हाज़मे के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और पाती नींबू भी। और दिन भर के रोज़े के बाद जब इस शरबत को हम पीते हैं तो बहुत सुकून मिलता है, बहुत अच्छा लगता है, ताज़गी का एहसास होता है। अब मैं इसमें एक चम्मच काला नमक डालूँगी, छोटे चम्मच का, टीस्पून का। काला नमक भी हाज़मे के लिए फ़ायदेमंद है और टेस्टी भी होता है, इससे शरबत का मज़ा बढ़ जाता है। और दिन भर के रोज़े के बाद तो हमें ऐसी हेल्दी चीज़ें लेनी चाहिए। अब इसमें मैं पुदीने के पत्तों को तोड़कर डाल रही हूँ। पुदीने के पत्तों को तोड़कर डालने से उसका फ्लेवर शरबत में आ जाता है, तो अच्छा लगता है। अब मैं इसे मिला ले रही हूँ। चीनी तो मैंने पहले ही भिगा के रख दी थी, चीनी मिक्स हो चुकी है। अब मैंने जग में पानी डाल दिया है, इसे फुल कर दिया है और ढक कर अब इसे मैं फ्रिज में रख दूँगी। तो मैंने ब्रेड रोल भी फ्राई कर लिया है। देखें ये ब्रेड रोल है, ये बहुत क्रिस्पी बना है और मेरा इफ्तार तैयार हो गया है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन में क्लिक करना ना भूलें और कमेंट के ज़रिए मुझे अपने कीमती मशवरों से नवाजें। खुश रहें, अपना ख्याल रखें। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।